हाय, स्वागत है मेरे चैनल में। चलिए क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व करते हैं। और ये जो क्वेश्चन नंबर एट है वो कुछ इस प्रकार से है कि two to the power zero plus three to the power minus one multiplied by three to the power two. तो ध्यान दीजिए, आपको पता है two to the power zero मतलब कि किसी भी नंबर पे जब जीरो पावर रहता है तो वन हो जाता है, तो ये एक्चुअली वन है। ओके, मतलब यहाँ पे आप रूल लिख सकते हैं, since we know that a to the power minus sorry a to the power zero okay is equal to one plus, अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसको ब्रैकेट लगाए रखिए, three to the power minus one है तो यहाँ पर क्या करना है, वन को पॉजिटिव करने के लिए हम रेसिप्रोकल ले लेंगे थ्री का, तो ये हो जाएगा वन अपॉन थ्री, और इसका पावर लेंगे वन, तो वन तो छोड़ ही देते हैं, तो इतना ही रहने देते हैं, इन टू थ्री का पावर टू मतलब नाइन हो गया, डायरेक्टली लिख लीजिए, थ्री थ्री जा नाइन हो गया। ओके, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे। पहले इसके अंदर सॉल्व करने के लिए हम थ्री लेंगे एलसीएम और यहाँ भी अपन वन कर लेंगे, तो वन से डिवाइड करेंगे थ्री में तो थ्री ही आएगा, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो थ्री हो जाएगा यहाँ पे, प्लस इस थ्री से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा और वन से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर वन में तो वन ही रहेगा, तो इतना इंटू नाइन है, तो ये क्या आ जाएगा देखिए, थ्री और वन कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, four upon three multiplied by nine यही होगा। अब हम थ्री से यहाँ पे कैंसिल कर लेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, और ये फोर थ्री जा क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, तो आपका यही हो जाएगा आंसर। ओके, चलिए एट्थ का फर्स्ट कर लिया हमने, अब करते हैं सेकेंड। तो जो सेकेंड क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, सेकेंड है आपका two to the power minus one multiplied by three to the power minus one, ठीक है, divided by divided by two to the power minus three. Okay, अब यहाँ पर सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पर केवल आपको लेना है रेसिप्रोकल्स, ठीक है, तो is equal to two to the power minus one का मतलब होता है one upon two multiplied by three का पावर माइनस वन है मतलब वन अपन थ्री। ओके, ये मैं देखिए जल्दी जल्दी इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप जानते हैं मैं जितना भी क्वेश्चन सॉल्व किया हूँ पिछले इस, इस चैप्टर का, वो सारे यदि आप देखे होंगे तो आपको हैबिचुअल हो गया होगा, आप सारा आसान समझ रहे होंगे इसको। Okay, divided by two to the power minus three है तो इसको लिख सकता हूँ मैं one upon two to the power, ये थ्री प्लस में हो जाएगा। ओके, इज इक्वल टू यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दूंगा मैं, तो देखिए यहाँ पर अब ये वन वन में मल्टीप्लाई होगा तो वन ही रहेगा, अपान टू में मल्टीप्लाई होगा थ्री से तो क्या होगा, टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, divided by one upon two to the power three है मतलब क्या करेंगे, वन का पावर थ्री लेंगे तो वन ही रहेगा और टू का पावर थ्री लेंगे तो टू टू जा फोर टू जा एट हो जाएगा, ये हो जाएगा एट। अब यहाँ डिवाइड करना है, तो डिवाइड करने के लिए हम जानते हैं कि वन अपन सिक्स ये डिवीजन का साइन मल्टीप्लाई में जब चेंज करते हैं तो इसका रेसिप्रोकल ले लेते हैं तो एट वन वन हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए सिक्स सिक्स जो है टू से कट जाएगा, टू थ्री जा सिक्स और टू फोर जा एट, तो हमारा मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा फोर बाई थ्री। तो ये आपका हो गया आंसर सेकेंड का। अब जो थर्ड है वो उसके जस्ट आगे कर लेते हैं। थर्ड आपका जो क्वेश्चन है वो यहीं पे कर लेते हैं। थर्ड ये आपका है one by two to the power है minus two plus one upon three to the power है minus two plus one upon four to the power है माइनस टू। अब करेंगे क्या, बस हमें माइनस टू मतलब निगेटिव को पॉजिटिव करना है, इसके लिए बस रिसिप्रोकल ले लेना है। मतलब वन अपान टू का रिसिप्रोकल होगा टू और टू का पावर हो जाएगा, टू का पावर हो जाएगा क्या टू, क्योंकि प्लस हो जाएगा रिसिप्रोकल लेने के बाद। प्लस यहाँ पे वन अपान थ्री है बेस, इसका रिसिप्रोकल लेंगे तो थ्री ही रहेगा, थ्री अपान वन मतलब थ्री ही हो जाएगा और थ्री का पावर क्या हो जाएगा टू हो जाएगा क्योंकि पॉजिटिव हो जाएगा। प्लस यहाँ भी वही हो जाएगा, फोर का पावर क्या हो जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा और फोर का पावर टू हो जाएगा। ये सबसे सिंपल क्वेश्चन मेरे ख्याल से है। तो two to the two to the power two मतलब क्या हो गया two into two plus three का पावर टू मतलब हो गया three into three plus four का पावर टू मतलब कि फोर इंटू फोर। अब ये टू टू जा क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, प्लस थ्री थ्री जा क्या हो जाएगा नाइन हो जाएगा, प्लस फोर फोर जा क्या हो जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा। सिक्सटीन और नाइन कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव और फोर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। यही आपका आंसर है और ये लास्ट आंसर है। तो यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को बताइए और ख़ुद भी बढ़िया से पढ़ाई करिए और थैंक यू सो मच।